हेलो एवरीवन, आज का जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड की तरफ से आ रहा है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन आता है। इसके अंदर जो आपकी पोस्टिंग होने वाली है वो राजस्थान राज्य के अंदर आपकी पोस्टिंग रहेगी। पूरा नोटिफिकेशन डिस्कस करते हैं स्टेप बाय स्टेप, आप मेरे साथ बने रहें आखिरी तक। जैसा कि आप इस नोटिफिकेशन के अंदर दे रखा है, देख रहे हैं, भारत सरकार की कौशल विकास प्रशिक्षण नीति के अनुरूप भारतीय पशुपालन निगम लिमिटेड के प्रशिक्षण साझेदारी सहयोग राजस्थान आईएलडी कौशल विश्वविद्यालय राजस्थान सरकार के कौशल विकास प्रशिक्षण कार्यक्रम में निगम की अन्य योजनाओं को संचालित करने हेतु निम्न पदों पर भर्ती निकाली गई है। अब देखते हैं कि किन किन पोस्टों के लिए इन्होंने भर्ती निकाली है। विकास अधिकारी के लिए 108 पोस्टों पर भर्ती निकाली है और आपको 25,000 मासिक वेतन रहने वाला है। और सहायक विकास अधिकारी के लिए 324 पोस्टें निकाली है, इसमें आपके 22,000 वेतन रहने वाला है मासिक वेतन। पशु सेवक के लिए 1620 पोस्टें, सबसे ज़्यादा इसी के अंदर पोस्टें निकाली है और इसमें आपकी सैलरी रहेगी बीस हज़ार रुपये रहने वाली है। पशुपालन उन्नति केंद्र संचालन के लिए 33 पोस्टें हैं, इसमें आपकी 15,000 सैलरी रहेगी। और डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए 21 पोस्टें हैं, इसमें भी आपकी 15,000 सैलरी रहने वाली है मंथली। अब इसमें आप एक पोस्ट से अधिक पोस्टों के लिए अलग-अलग आवेदन करना पड़ेगा। अगर आप एक से अधिक पोस्टों पे अप्लाई करते हो तो कर सकते हो, पर आपको आवेदन अलग-अलग करना पड़ेगा और इन पदों की संख्या में कमी या बढ़ोतरी की जा सकती है अकॉर्डिंग टू मंत्रालय के। अब देखते हैं कि किस पोस्ट के लिए आपके पास योग्यताएँ क्या होनी चाहिए, एजुकेशन आपके पास क्या होना चाहिए, आप किसी पोस्ट के लिए अप्लाई करो। अगर आप विकास अधिकारी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास नॉर्मल ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी इंस्टीट्यूट से, और आप मार्केटिंग के क्षेत्र में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर आपके उसमें कोई डिप्लोमा हो या डिग्री हो तो आपको मतलब प्रायोरिटी दी जाएगी, प्राथमिकता आपको पहले दी जाएगी। सहायक विकास अधिकारी के लिए आप कर रहे हैं तो आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए और आपके मार्केटिंग का डिप्लोमा है या मार्केटिंग का एक्सपीरियंस है तो आपकी को प्राथमिकता दी जाएगी इसके अंदर। उसके बाद जो कैंडिडेट पशु सेवक के लिए अप्लाई करेंगे उसमें भी आपके पास टेंथ होनी चाहिए और डिप्लोमा मार्केटिंग के क्षेत्र में या फिर एक्सपीरियंस हो तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी। पशुपालन उन्नति केंद्र में भी आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए और मार्क कंप्यूटर का आपको नॉलेज होना चाहिए, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, जैसे R S C I T O level, इनमें किसी किसी का एक कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए आपके पास ट्वेल्थ होनी चाहिए और इसमें आपके पास डिजिटल मार्केटिंग का डिप्लोमा या और कंप्यूटर का भी डिप्लोमा होना चाहिए, उन्हीं कैंडिडेट को इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। अन्य कुछ योग्यताएं दे रखी है, जैसे इन पदों पे जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं वो मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए, उनका चरित्र या करेक्टर उनका अच्छा होना चाहिए, वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई करें।
अब देखते हैं कि इसमें आपकी एज लिमिट क्या रहेगी। विकास अधिकारी के लिए 25 से 45 वर्ष रहेगी, सहायक विकास अधिकारी के लिए 21 से 40 वर्ष रहेगी, पशु सेवक के लिए 21 से 40 रहेगी, पशुपालन उन्नति केंद्र संचालन के लिए 21 से 40 और डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए 21 से 30 वर्ष आपकी एज लिमिट रहने वाली है। आवेदन की अंतिम तिथि 10 दिसंबर 2022 रखी है। रात्रि 12 बजे से पहले पहले आपको आवेदन करना है। और आवेदन शुल्क भी बता दिया है, विकास अधिकारी के लिए नौ सौ पैंतालीस रुपये, सहायक विकास अधिकारी के लिए 828, पशु सेवक के लिए 708, पशुपालन उन्नति केंद्र संचालन के लिए पाँच सौ इक्यानवे और डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए पाँच सौ इक्यानवे। और इस पर अठारह परसेंट जी एस टी भी शामिल है। और सभी वर्ग का ये रहेगा, ऐसा नहीं कि एस सी एस टी का नहीं लगेगा, जनरल ओबीसी का लगेगा, नहीं, कोई सी भी कैटेगरी से आप, आपको सबको ही आवेदन शुल्क देना पड़ेगा। नेक्स्ट बात की जाए तो इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। एग्जाम पैटर्न में आपका सभी पोस्टों के लिए 50 नंबर का पेपर होगा और 50 का आपका इंटरव्यू होगा, 100 नंबर का रहेगा। ओनली डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव को छोड़ के इसमें आपका पेपर नहीं होने वाला है, इसमें सिर्फ आपका ओनली 50 नंबर का इंटरव्यू ही होगा। और इसमें आपको 2.5 लाख का दुर्घटना बीमा भी निःशुल्क किया जाएगा अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है। ये सब बात की बातें हैं। और आपका इसमें परीक्षा का स्थान ऐसे नहीं है कि आपका परीक्षा का स्थान कहीं जाना पड़ेगा, कहीं सेंटर का, ऐसा नहीं, आप कहीं भी बैठ के आप अपना पेपर दे सकते हैं, कंप्यूटर, लैपटॉप से या अपने फ़ोन से भी। जब आपका एडमिट कार्ड आपकी ईमेल आईडी जो रजिस्टर्ड होगी उस पर आ जाएगा, उस पर आपको एक लॉगिन आईडी मिलेगी, उसके अकॉर्डिंग आप कहीं भी बैठ के इसका पेपर दे सकते हैं। तो आपको इसमें कोई सबसे अच्छी बात ये है कि आपको पैसा लगा के या किराया लगा के कहीं जाना नहीं है। तो जो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है वो अपना फॉर्म जरूर अप्लाई करें, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। आज की अपडेट इतनी थी, मिलते हैं एक नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you, जय हिंद।